जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी को देव शयनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे कि आप सभी जानते हैं 29 जून को, और वो भी बृहस्पतिवार का दिन है, इस दिन पड़ रही है देव शयनी एकादशी। ये देव शयनी एकादशी बहुत ही ज़्यादा अधिक महत्वपूर्ण होती है। जानते हैं आप क्यों? इसलिए कि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु शैया पे चले जाते हैं विश्राम करने के लिए चार महीने के लिए। तो इस चार महीने में कोई भी शुभ कार्य नहीं होता। और दूसरा, ये सावन का महीना शुरू होने से पहले आने वाली एकादशी होती है और इस बारी यह एकादशी का दिन बृहस्पतिवार के दिन पड़ रहा है, जो कि बृहस्पतिवार का दिन भगवान श्री विष्णु को समर्पित है। साथ में एकादशी का व्रत भी भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है और देव शयनी एकादशी बृहस्पतिवार के दिन पड़ना बहुत ही ज्यादा दुर्लभ संयोग है। तो इस दिन मैं आपके लिए कुछ उपाय ना लेके आऊं, ऐसा हो ही नहीं सकता। आज का जो खास उपाय है वो जरूर आपने करना है। अगर आपने नहीं किया तो चार महीने तक के लिए आपके धन में कमी रहेगी, आपके घर के जितने भी अचानक हो जाने वाली दुर्घटनाएं, इस तरह की संभावनाएं बन सकती हैं। तो चार महीने अपने घर में सुख समृद्धि बरकत बनाए रखने के लिए जरूर से जरूर ये दो उपाय अवश्य करें। बहुत सरल है, बहुत आसान है। भगवान श्री विष्णु की कृपा दृष्टि प्राप्त करें, साथ में माँ लक्ष्मी की भी। आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। चार महीने के लिए भगवान शैया पे जा रहे हैं विश्राम करने के लिए, अपने घर में सुख समृद्धि बनाने का इससे अच्छा आपको दूसरा मौका नहीं मिल सकता, वो भी इतने ज्यादा दुर्लभ संयोग बन रहे हैं इस दिन। तो सबसे पहला जो उपाय है, जैसे कि बृहस्पतिवार का दिन है, बृहस्पतिवार के दिन केले के वृक्ष में जल जरूर चढ़ाएं। जैसे कि इस दिन बृहस्पति देव की पूजा आराधना की जाती है तो केले के वृक्ष की पूजा आराधना अवश्य करें। इस दिन पीले रंग के वस्त्र धारण करें और खाने में लहसुन प्याज का प्रयोग ना करें या नॉनवेज का प्रयोग ना करें। खाना सात्विक भोजन खाएं। संभव हो सके तो इस दिन दान जरूर करें। दान में आप पीले रंग की वस्तु का दान कर सकते हैं, पीले रंग के वस्त्र का दान कर सकते हैं, केले या सीजनली जैसे कि आम का सीजन है, आप आम भी दान कर सकते हैं, चने की दाल या गुड़ का दान कर सकते हैं। जरूर से जरूर ये दान करें अपनी क्षमता अनुसार। इस दिन भगवान श्री विष्णु का आप जल अभिषेक, वो भी दक्षिणावर्ती शंख ले लें, उसके अंदर जल भरें, गंगा जल या दूध से भगवान श्री विष्णु का अभिषेक करें। भगवान को हल्दी का तिलक जरूर लगाएं और भगवान को इस दिन आपने गुड़ चने का भोग भी जरूर लगाना है, केले का भोग भी जरूर लगाएं। अब मैं आपके लिए जो खास उपाय लेके जो आपने इस दिन करना है अपने घर में सुख समृद्धि और बरकत बनाए रखने के लिए, तो आपने करना क्या है, एक लोटा जल लेना है। लोटा आप कौन सा लेंगे? तांबे का पात्र लेंगे। तांबे के पात्र में आप एक लोटा जल शुद्ध लेंगे, उसमें कुछ बूंदे गंगा जल की अवश्य डालेंगे। इसके बाद आप इसमें गुड़ डाल देंगे, गुड़ डालेंगे और साथ में आपको चाहिए ग्यारह चने की दाल। ग्यारह चने की दाल लेनी, इसलिए इस दिन एकादशी है और जैसे कि चना भगवान श्री विष्णु को अर्पण किया जाता है और बृहस्पतिवार के दिन भी चने गुड़ का भोग लगाया जाता है, तो इस दिन आपने ग्यारह चने की दाल लेनी है।
घर में सुख समृद्धि, धन लाभ चाहते हैं, व्यापार में वृद्धि चाहते हैं, अब आपने ये चीज़ें ले लेनी है। अब ये लेकर आपको किसी भी शिवालय चले जाना है, भगवान शिव के मंदिर। वहाँ पे जाके आपने जो ये गुड़ वाला जल है, इस जल से भगवान शिव का अभिषेक करना है और उसकी कुछ बूंदें आपने जो चने की दाल ली है अपनी हथेली पे रखें और इस पे कुछ जो गुड़ वाला जल है उसको डाल दीजिए। अब एक एक आपने चने की दाल भगवान श्री विष्णु का नाम लेते हुए शिवलिंग पे अर्पण करते जाना है। आप क्या बोलेंगे? ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करेंगे, अपनी मनोकामना बोलेंगे, फिर एक चने की दाल शिवलिंग पर अर्पण कर देंगे। इस तरह आपने 11 जो चने की दालें ली हैं वो एक एक दाल आप भगवान शिवलिंग के ऊपर अर्पण करते जाएंगे, अपनी मनोकामना बोलते और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए। इस तरह से आपने प्रार्थना करनी है भगवान शिव शंकर से और भगवान श्री हरि विष्णु से कि आपके जीवन की जो भी समस्या है वो दूर हो जाए। इसलिए कि ये एकादशी विशेष महत्व रखती है। ये सावन का महीना शुरू होने से पहले पड़ने वाली एकादशी है। इस एकादशी में विष्णु भगवान विश्राम करने चले जाते तो उसके बाद भगवान भोलेनाथ ही आपके जीवन की हर समस्याओं को दूर करते हैं। तो इसलिए आपने ये छोटा सा उपाय करना। अब दूसरा जो खास उपाय एकादशी का दिन जैसे कि है, तो इस दिन तुलसी की पूजा आराधना करना बिल्कुल भी ना भूले। मगर हाँ, ये गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, एकादशी के दिन तुलसी के वृक्ष पौधे में जल नहीं चढ़ाया जाता, इसलिए कि इस दिन तुलसी माँ भगवान श्री हरि विष्णु के लिए निराजली व्रत रखती हैं। आपने दूर से ही ये उपाय करना है, ऐसा अचूक सा उपाय है। अगर कर लिया तो माँ लक्ष्मी कृपा दृष्टि प्राप्त होगी, भगवान श्री हरि विष्णु की प्राप्त होगी, साथ में तुलसी मैया के आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी। आपने करना क्या है, एक दीपक बनाना है, चौमुखी दीपक बनाएंगे आप, आटे का दीपक। आटा गूंद लीजिए, गूंदने के बाद एक दीपक बना लीजिए, इसमें शुद्ध देसी घी डालें और इसके अंदर आप बाती बना लें। चार बातियां आपने लंबी लंबी बना लेनी है रुई से। अब ये आपने करना क्या है, ये दीपक ले जाके तुलसी के पौधे के समक्ष चले जाएं। ये दीपक आप वहां पे प्रज्वलित कर दें। प्रज्वलित करने के बाद आपको हल्दी चाहिए, पीसी हुई जो हल्दी का पाउडर होता है वो ले लीजिए। और आप क्या करेंगे, साथ में एक चुनरी, लाल रंग की चुनरी तुलसी के पौधे में ज़रूर चढ़ाएंगे। चढ़ाने के बाद आपने और जल नहीं चढ़ाना, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आपने करना है क्या, दीपक प्रज्वलित करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। करने के बाद आप तुलसी की जड़ की थोड़ी सी मिट्टी ले लीजिए, मिट्टी एक कटोरी में रख लीजिए, उसी में आप हल्दी का पाउडर जो है वो मिला लीजिए और थोड़ा सा गंगा जल मिला के इसका पेस्ट बना लें। ये अच्छा खासा एक पेस्ट बन जाएगा हल्दी और तुलसी की जड़ की मिट्टी का। पेस्ट बनाने के बाद आपने इससे अपने घर में तीन जगह स्वास्तिक बनाना है।
सबसे पहले तो जो स्वास्तिक आप बनाएंगे अपने मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक का चिन्ह बना देंगे। दूसरा स्वास्तिक आप अपने रसोई घर में बनाएंगे। तीसरा स्वास्तिक आप अपने तिजोरी में बनाएंगे जहां पे भी आप पैसा रखते हैं। अगर ये पुरुष कर रहे हैं तो ये पुरुष अपने जाके व्यापार स्थल पे भी इसका स्वास्तिक का चिन्ह बना सकते हैं। जहां पे आपका गल्ला है उस पर बना सकते हैं स्वास्तिक का चिन्ह। दुकान है आपकी तो दुकान का जो मेन गेट होता है, जैसे कि शटर जहाँ पे लगा होता है, आप वहां पे भी स्वास्तिक का चिन्ह बना सकते हैं। इस तरह से आपने इस वाले पेस्ट से जो मिट्टी और हल्दी का है, इससे आपने स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। तो ये छोटे छोटे से उपाय जरूर से जरूर करें। और अब आपका जो आखिरी उपाय है जो आपने रात्रि के समय करना है, जो ये दो उपाय थे ये आपको सुबह के समय कर, समय करना है नहा धो के स्वच्छ हो जाने के बाद। तीसरा जो खास उपाय है वो आपने रात्रि के समय करना है। आपने एक दीपक लेना है, मिट्टी का दीपक भी ले सकते हैं, आटे का दीपक भी बना सकते हैं। दीपक बनाने के बाद इसके अंदर आप शुद्ध देसी घी ही डालेंगे। अगर घी नहीं है तब आप तिल के तेल का प्रयोग करेंगे। इसके अंदर आप बाती लंबी नहीं बनाएंगे, गोल बाती बनाएंगे। श्री हरि विष्णु के समक्ष आप प्रज्वलित करने जा रहे हैं तो इसकी जो बाती होगी वो गोल बाती होगी, उठी हुई ऊपर से। तो आपने लाल मतलब बाती रखनी है इसके अंदर, दीपक के अंदर। और एक दीपक आप आटे का भी बना सकते हैं, मिट्टी का दीपक भी ले सकते हैं। इसमें एक चुटकी हल्दी जरूर डाल दीजिएगा। डालने के बाद आपने यह दीपक रात्रि के समय भगवान श्री विष्णु के समक्ष प्रज्वलित करना है और संभव हो सके तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप जरूर करके फिर ही आप सोएं। तो ये छोटे छोटे से उपाय जरूर से जरूर इस दिन आप करें अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा बरकत सुख समृद्धि बनी रहे। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आगे दीजिए, फिर आऊँगी इसी तरह के बहुत छोटे छोटे से अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्ण।